हेलो बच्चो आज हम पढ़ेंगे क्लोथ फॉर अर्स के कोशन आंसर्स ओके अब हम स्टार्ट करेंगे कोशन ए से नहां पे लिखा है राइट डबलू फॉर विंटर क्लोथ एस फॉर समर क्लोथ एन आर फॉर तिंग वी यूस इन दा रेनी सीजन मतलब डबलू विंटर विंटर मतलब होता है सर्दियों के सीजन एस फॉर समा मतलब गर्मियों के सीजन में और आर फॉर होता है रेनी सीजन बारिश के सीजन में ओके आगे हम जैकिट यहां है पहला जैकिट जैकिट हम कौनसे सीजन में पहनते हैं winter में तो winter के लिए आएगा w फिर है frog यह है cotton frog cotton frog हम कौनसे season में पहनते हैं cotton frog हम पहनते हैं summer में तो यहां आएगा else यह तीसरा है umbrella umbrella हम कौनसे season में use करते हैं it's rainy season तो हम यहां क्या लिखेंगे are okay this is a shoes rainy shoes तो हम rain shoes तो उस कौँसे season में पहनते हैं, it's rain, तो यहां क्या आएगा, ज, this is the raincoat, raincoat हम कब पहनते हैं, raincoat हम पहनते ह flavored, rainy season में तो यहां आएगा आर, ok, next, यहां है muffler, muffler हम क्या season में यूज़ करते हैं, muffler हम यूज़ करते हैं, winter की season में, तो यहाँ आएगा W फिर अता है sweater sweater हम कौन से सीजन में पहनते हैं It's winter तो यहाँ आएगा W ओके, now next यह है Half paint यह Half paint हम कपहनते हैं यहाँ हम पहनते हैं Summer में तो यहाँ क्या आएगा S ओके, this is a T-shirt T-shirt हम कौन से सीजन में पहनते हैं It's summer तो यहाँ आएगा S ओके, now अब हम करेंगे इसके next question It's question B It's choose the correct word ओके, choose the correct word and fill in the blanks ओके, now 1 We We wear dash वही हाँ back it में है same different clothes in different season बोला है हम different कप्रेंट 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 हैं different मतलब different, different season में हम different कप्रेंट पहनते हैं तो यहाँ आएगा different ओके, now second clothes should be wash when they are dash हम कप्रेंट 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 हो जाते हैं जब वह dirty हो जाते हैं तो it's dirty जाएगा clothes should be washed when they are dirty okay, we wear